Hello friends, cook with Ragini Anu channel में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं मलाई मटर पनीर, जो सभी लोगों का फेवरेट होता है, चाहे वो वेजिटेरियन हो या नॉन वेजिटेरियन हो, सभी लोगों को मटर पनीर बहुत पसंद आता है। तो चलिए आज इस रेसिपी को बनाते हैं। हम इसे बहुत ही सिंपल तरीके से बहुत ही स्वादिष्ट घर पर बनाएँगे और इसके बाद इसे रोटी या पूरी या चावल के साथ इसे इंजॉय करेंगे। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। मटर पनीर बनाने के लिए मैंने मटर लिया है। यहाँ पे मैंने दो तरह का मटर लिया है, येलो मटर और ग्रीन मटर। दोनों सेम ही मटर है, पर दोनों का कलर अलग है। आपके पास जो है आप उसे यूज़ करें। तो मैंने मटर को पूरी रात भिगो के रखा था और जो मटर मेरा फूल गया है, उसके बाद मैंने इसे अच्छे से वॉश कर लिया है। उसके बाद मैं इसे प्रेशर कुकर में डाल दे रही हूँ। यहाँ पे मैंने एक गिलास पानी लिया है। मटर में उतना ही पानी डालना है जितना मटर डूब जाए और थोड़ा सा उसके ऊपर पानी रहे, इतना पानी डालें। तो मैं यहाँ पे एक गिलास पानी डाली हूँ और यहाँ पे मैंने दो चम्मच नमक का यूज़ किया है। तो मटर को बॉईल करने के पहले नमक ज़रूर डालें। नमक डालने के बाद मैंने यहाँ पे दो चम्मच हल्दी का यूज़ किया है ताकि जो मटर का कलर है वो एक जैसा हो जाए, थोड़ा पीला हो जाए। नमक हल्दी डालने के बाद मैं इसे ढक्कन बंद करके मैं इसे चार से पाँच सीटी लगाऊँगी। उसके बाद मैं यहाँ पे ग्रेवी के लिए एक बड़े साइज़ का प्याज ली हूँ, जिसे मैंने अच्छे से बारीक चॉप कर लिया है। और यहाँ पे मैंने दो मीडियम साइज़ का टमाटर लिया है, जिसको मैंने पेस्ट बना लिया है। आप चाहें तो टमाटर को कट करके भी डाल सकती हैं, लेकिन मैं यहाँ पे पेस्ट बनाई हूँ। यहाँ पे मैंने मलाई पनीर लिया है 200 ग्राम, जिसको मैंने अच्छे से कट कर लिया है। तो चलिए अब इस रेसिपी को शुरू करते हैं। पनीर को पहले फ्राई कर लेंगे। तो जो मेरा पनीर है वो मलाई पनीर है तो यहाँ पे मैं बहुत कम तेल डाली हूँ क्योंकि इसमें बहुत कम तेल का यूज़ होता है। तो पनीर को पहले फ्राई कर लें। यहाँ पे जो मलाई पनीर है उसको हल्के हाथों से फ्राई करना है, वरना ये टूट जाएगा। ये नॉर्मल पनीर से थोड़ा अलग होता है। तो मैं यहाँ पे 200 ग्राम पनीर को अच्छे से फ्राई कर ले रही हूँ। तो मेरा जो पनीर है वो फ्राई हो चुका है एक साइड में, तब मैं इसे पलट दी हूँ। अभी इसके दूसरे साइड में भी गोल्डन कलर आ जाएगा तो ये पनीर है जो अच्छे से फ्राई हो जाएगा। तो यहाँ पे थोड़ी थोड़ी देर पे अच्छे से चलाते रहें। देखिए मेरा जो पनीर है दूसरे साइड भी पक गया है। अब मैं इसे फिर से हल्के हल्के हाथों से चला दे रही हूँ। अगर एक दूसरे से चिपक जाए तो उसे हल्के हाथों से सेपरेट कर दें। तो मैं इसे अलग कर दे रही हूँ। मेरा पनीर फ्राई हो चुका है, मैं इसको अब निकाल लेती हूँ। तो मैंने जितना तेल डाला था वो मेरा सारा तेल कढ़ाई में रह गया है, क्योंकि ये इसमें बहुत कम तेल लगता है और खाने में भी ये बहुत स्वादिष्ट होता है। तो अगर पनीर बना रहे हैं तो मलाई पनीर का यूज़ करें।
तो मैं पनीर मेरा फ्राई हो चुका है। इसे अच्छे से धीरे धीरे निकालना है ताकि ये टूट ना जाए। सारे पनीर को मैंने निकाल लिया है। अब जो कढ़ाई में तेल बचा है उसमें मैं थोड़ा जीरा डाल देती हूँ। जीरा को मैं चटकने दे रही हूँ। तो जीरा मेरा चटक चुका है। अब जो मैं प्याज कट करके रखी थी, मैं उसको डाल के यहाँ पे फ्राई करूँगी। प्याज को थोड़े थोड़े देर पे चला चला के भूनना है और तब तक इसे अच्छे से भूनना है तब जब तक इसका जो कलर है वो चेंज ना हो जाए। तो प्याज मेरा भून रहा है, इसमें थोड़ा कलर भी चेंज हो गया है और एक दूसरे से सेपरेट हो गया है। तो इस तरह दो से तीन मिनट तक प्याज को भूनें। मैं थोड़ी थोड़ी देर पे इसे चला ले रही हूँ। प्याज मेरा नरम हो चुका है और ये अपना कलर भी इसमें गोल्डन कलर है जो आ रहा है। आप चाहें तो प्याज का भी पेस्ट बना लें, पर मैं यहाँ मैं यहाँ पे खड़ा प्याज कट करके डाली हूँ, इससे अच्छा टेस्ट आता है। तो प्याज मेरा लगभग फ्राई हो चुका है। अब यहाँ पे इस स्टेज पे मैं यहाँ पे जो टमाटर का जो पेस्ट बना के रखी हूँ उसको मैं डाल दे रही हूँ। अब टमाटर और प्याज को अच्छे से भूनना है चार से पाँच मिनट तक, ताकि जो टमाटर और प्याज है वो अच्छे से मिल जाए और टमाटर भी पक जाए और जो प्याज है वो भी टमाटर के साथ पक के मिक्स हो जाए। तो मैं यहाँ पे चला के थोड़ी देर के लिए छोड़ दे रही हूँ। देखिए टमाटर और जो प्याज का पेस्ट था वो अच्छे से बॉयल आ गया है इसमें। अब इसे थोड़ी थोड़ी देर पे चलाते रहें और जो टमाटर का पानी है वो धीरे धीरे सूख जाएगा। इसे चला चला के सुखाएँ। अब मैं यहाँ पे हल्दी पाउडर डाल दे रही हूँ। यहाँ पे मैंने एक चम्मच हल्दी डाला है और एक चम्मच मैं धनिया पाउडर का यूज़ की हूँ। तो मैं यहाँ पे कम मसालों के साथ बना रही हूँ। यहाँ पे मैं ज़्यादा मसाला का यूज़ नहीं करूँगी। तो प्याज को मैं धनिया पाउडर के साथ और हल्दी के साथ अच्छे से फ्राई कर ली हूँ। यहाँ पे मैं आधा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च डाली हूँ और सबको मैं अच्छे से भून ले रही हूँ। सारे मसालों को अच्छे से भूनना है। जब तक इससे तेल ना छूट जाए, एक खुशबू ना आने लगे, तब तक इसे भूनना है। मसाला मेरा भून चुका है। अब जो मैं मटर बॉईल करके रखी हूँ, अब मैं इसमें डाल दे रही हूँ। डालने के बाद मैं सबको अच्छे से मिक्स करूँगी। तो देखिए मटर है वो अच्छे से बॉयल हो चुका था, पक चुका था। अब सबको थोड़ी देर के लिए इसे पकने दें। पानी अपने हिसाब से दें, आपको जितना ग्रेवी रखना है उस हिसाब से। तो मैं इसमें थोड़ा ग्रेवी रखूँगी, तो इसलिए मैं यहाँ पे थोड़ा पानी का यूज़ की हूँ। अगर आपको चावल के साथ खाना है तो आप ज़्यादा ग्रेवी का यूज़ कर सकती हैं। अब मैं इसे ढक देती हूँ और इसे एक उबाल आने तक इसे अच्छे से पकाऊंगी। अब मैं यहाँ पे पनीर ऐड कर दी थी।
यहाँ का वीडियो है वो थोड़ा छूट गया था तो मैं पनीर ऐड कर दी हूँ। सबको अच्छे से मिला देना है, उसके बाद थोड़ी देर ढक के पकाना है ताकि जो पनीर है वो सॉफ्ट हो जाए। तो देखिए मेरा पनीर और मटर है वो सब मिल चुका है। यहाँ पे मैं थोड़ा सा garam masala powder डाल दी हूँ। garam masala डालने के बाद मैं इसे अच्छे से मिला दे रही हूँ। सबको अच्छे से मिक्स करें और जो पनीर है वो अच्छे से पक चुका है, वो नरम हो चुका है और मटर हमारा पहले से ही बॉयल होके अच्छे से पक चुका है। तो ये जो है पनीर हमारा बनके तैयार हो गया है। अब मैं इसे एक बर्तन में निकाल दे रही हूँ। मैं यहाँ पे सूखा बनाई हूँ क्योंकि मैं इसे पूरी के साथ खाने वाली हूँ। तो इस इस रेसिपी को अपने घर पर ज़रूर ट्राई करें। ये बहुत कम समय में, बहुत ही कम मसालों के साथ बहुत ही स्वादिष्ट बन के तैयार होता है। तो आप अपने घर पे इसे ज़रूर बनाएं और चावल, पूरी रोटी के साथ जो भी आपको पसंद है उसके साथ खाएं। तो ये मेरा मटर पनीर बनके तैयार हो चुका है। अब मैं इसमें ऊपर से धनिया का पत्ता डाल दे रही हूँ। अगर आपका, आपके पास धनिया पत्ता नहीं है तो आप ऐसे भी ये खाने में बहुत टेस्टी लगता है। तो मैं यहाँ पर धनिया पत्ता डाल दे रही हूँ। अगर रेसिपी पसंद आए तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें।